जब बात जिन्दगी की इन पहलूँ की आती है तो शब्दों का इस्तिमाल सिर्फ शब्द विज्ञान के अनुसार नहीं होना चाहिए। आपने कहा मैं बहुत कन्फ्यूजड आत्मा हूँ पर आत्मा कभी कन्फ्यूजड नहीं हो सकती। आप एक कन्फ्यूजड मन है। क्योंकि अगर आप इन दोनों में फर्क नहीं समझेंगे, मान लीजे कि आप अपने डॉक्टर के पास गए, क्योंकि आपको रुदह समस्या है और आपने कहा, डॉक्टर मेरे लिवर में कुछ परिशानी है, वे किसी और चीज़ का इलाज कर देंगे, है ना? है ना? इसलि बाल की खाल खीजने की भी बात नहीं है, ये बस ऐसा ही है, आपको हार्ट प्रॉब्लम है लेकिन आप लिवर के डॉक्टर के पास चले गए, ऐसे कोई समाधान नहीं निकलेगा क्योंकि ऐसे परिशानी और बढ़ जाएंगी, क्योंकि वैसे भी अगर एक बार आप वहां गए, तो उसे लिवर की सर्जरी करनी ही पड़ेगी, चाहे आपको लिवर की समस्या हो या ना हो, ये उस बिजनस का हिस्सा है, ठीक है, इसलिए बहुत महतुपूर्ण है, आपकी आत्मा कन्फ्यूज नहीं हो सकते, और पहली बात ये है कि आप आत्मा के बारे में बात मत ह कीजिए, क्योंकि आपको इसका अनुभव ही नहीं हुआ है, और अगर आप उस बारे में बात करते हैं, जिसका आपको अब तक अनुभव ही नहीं हुआ है, तो अगर कड़े शब्दों में कहें, तो ये जूट बोलने के बराबर है, इसलिए ये पहला काम है जो आपको करन कीजिए, आपको जूट बोलना बंध कर देना चाहिए, जो आपके लिए सच नहीं है, उसके बारे में बात ना करें, हो सकता है, ये गीता में कहा गया हो या वेदों में लिखा गया हो, और हर कोई इसके बारे में कर रहा हूँ, इस से कोई फर्क नहीं पड़ता, अगर वो खास इच्छा पैदा होगी, जो आपको वहां तक ले जाएगी, अगर आप उसके बारे में बात करेंगे, तो आप गपशब से संतुष्ट हो जाएगे, असली चीज आपके साथ कभी नहीं होगी, आपको गपशब से संतुष्ट हो जाएगा, गपशब बहुत संतुष्ट देती है, आप जानते ही हैं, हाँ, बहुत से लोग गप मार कर सच्चाई से बचते हैं, बहुत से लोग सिनमा जाकर सच्चाई से बचते हैं, सिनमा का मतलब है किसी की गपशब है न, किसी की कहानी, मैं इसके खिलाफ नहीं हूँ, पर अगर आप इससे अपने जीवन को भेतर बना रहे हैं, तो यह ठीक है, लेकिन अगर आप इसका उप्योग अपने जीवन से बचने के लिए कर रहे हैं, तो यह बड़ी समस्या है है ना, और बहुत से लोग इसका उप्योग जीवन से बचने के लिए कर रहे हैं, वहाँ आ आपको बस पॉपकॉन खाना है और सब कुछ होता रहेगा आप रो सकते हैं, आप हज सकते हैं और खत्म उन्हें पर बहार आ सकते हैं और वे आपको बताते भी हैं कि फिल्म खत्म हो गई आचकल वो लोग दी एंड नहीं दिखाते आपको खुद समझना होता है कि फिल्म पूरी हो गई एक समय था जब वे लिख देते थे the end क्योंकि हो सकता है आपको समझना है और आप अगला शो देखने लगें इसलिए खुद को धोके में मत रखे खुद के लिए जो सबसे छोटी चीज़ आप कर सकते हैं वो यह है कि खुद से जोट मत बोलिए आप अगर दूसरों से जोट बोलना बंद कर दें तो आपके आसपास का जीवन भी जबर्दस तरीके से बदल जाएगा लेकिन वो मैं आप पर छोड़ता हूँ ओके? वो आपका अपना डिसेजिन है लेकिन कम से कम इस एक विक्ति के साथ सौ प्रितिशत सीधी बात करें कोई भकवास न करें आपको ऐसा करना ही चाहिए क्योंकि ये विक्ति इसका अधिकारी है और कम से कम इसके लिए इतना करना आपका फर्ज बनता है मुझे नहीं पता कि आप किस तरह की सामाज एक और अनपरिस्थितियों में है मुझे नहीं पता कि आप दूसरों से जूट बोलना बंद कर सकते हैं या नहीं अगर आप ऐसा कर पाएं तो आपके आसपास के जीवन में भी जबर्दस सुधार आएंगे अगर आप अपने आसपास ऐसा कर पाते हैं तो बढ़िया हैं आपको यद्भुत चीज रच पाएंगे अगर ऐसा नहीं हो पाया तो कम से कम इस एक व्यक्ति के साथ इस व्यक्ति को जूट मत बोलिए कम से कम इस एक व्यक्ति के साथ सौ प्रतिशत सचे रहिए ऐसा बस इसलिए हो रहा है क्यूंकि एक समय में इस संस्कृति में एक जीवन्त आध्यात्मिक वातावरण था उस समय से अब तक ये बहुत कम हो गया है वो जबर्दस आध्यात्मी कूर्जा तो चली गई लेकिन वो सारे शब्द आज भी मौझूद है आप जहां भी जाते हैं लोग अंतरात्मा, आत्मा, परमात्मा की बाते करते हैं शब्द अब भी आम भाशा और सामाने वातावरण में चल रहे हैं पर वो आग बुझ गई है एक तरह से ये एक सकारात्मक प्रभाव भी हो सकता था लेकिन ये एक नकारात्मक प्रभाव भी है क्योंकि आप सबसे उंची चीजों के बारे में सांसारिक तरीके से बात कर रहे हैं गपशब की तरह बाते करने से सारी उंची चीज़ें गायब हो जाएंगी चाई की दुकान में लोग गीता के बारे में बात करते हैं चाई की दुकान में कोई खराबी नहीं है लेकिन उसमें पवित्रता और फोकस की कमी है पवित्रता का मतलब ये नहीं है कि आप उसे उंचा मानने लगे पवित्रता को इस अर्थ में समझें कि अगर आपको दूद में हाथ डालना है तो आपको अपने हाथ साफ करने होंगे है न, वरना दूद खराब हो जाएगा ये भी वैसा ही है किसी चीज में हाथ डालने से पहले पहले थोड़ा द्यान रखना पड़ता है वरना आप एक confused आत्मा बन जाएंगे लेकिन आपको ऐसा लगता है कि ये सच है मन confused हो सकता है मन सिर्फ confused ही हो सकता है अगर किसी का मन स्पष्ठ है तो वो इनसान कटर होगा क्या आप समझ रहे हैं? मन का स्वभावी ब्रह्म में रहना है यही इसकी सुन्दरता है वो हमेशा ब्रह्म में रहता है क्योंकि वो कुछ भी समझ नहीं पाता लेकिन यह सब कुछ एखटा कर सकता है और उस पर विचार कर सकता है लगातार आपके तारकिक मन का यही सोभाव है आपका मन हमेशा कनफ्यूजड ही रहेगा अगर आप एक ही दिशा में सोचने वाले मूर्ख या फिर कटर नहीं है मन हमेशा भ्रहम में रहेगा, मन का भ्रहम में होना अच्छा है अगर आप अपने मन को संभालना जानते हैं अगर आप अपने मन को व्यवस्थित करना जानते हैं अगर आप चेतन रूप से अपने भ्रहम की मांत्रा को जबर्दस रूप से बढ़ाना जानते हैं अगर आप जागरूख होकर अपने भ्रहम को संभालना जानते हैं तो मन एक बहुती उपयोगी वाउजार है अगर आप ऐसा मन चाहते हैं जो भ्रहम में ना हो तो आप दिमाग की सरजरी करवा सकते हैं आधा दिमाग निकलवा दीजे फिर भ्रहम चला जाएगा सब साफ आप जितने बुद्धिमान है उतना ही हैरानी का भाव होगा उतने ही आप हर चीज को लेकर भ्रहम में होंगे आप जीवन को जितनी गहराई से देखेंगे उतने ही भ्रहम में पड़ जाएंगे और यह अच्छी बात है सिर्फ ऐसा इंसान जो किसी चीज पर ध्यान नहीं देता जो बस एक तरीके से देखता है उसे हर चीज के बारे में पक्का विश्वास होता है अगर आप ऐसा करते हैं आप या तो मूर्ख होंगे या फिर कटर और इन दोनों में जादा फर्क नहीं है इसलिए अभी आपका दिमाग कन्फ्यूज है क्योंकि यही दिमाग का नेचर है आपको सीखना पड़ेगा कि आप किस तरह से कन्फ्यूजन का फाइदा उठा सकते हैं अगर आपका दिमाग कन्फ्यूज नहीं है तो इसका मतलब है कि यह लगातार ठीक से काम नहीं कर रहा है यह एक ठैरा हुआ दिमाग है आपका दिमाग एक कॉंक्रीट ब्लॉक बन गया है जो हर चीज के बारे में निश्चित है नहीं तो लगातार आप ज़ादा से ज़ादा जानकारी ले रहे हैं तो यह हमेशा कन्फ्यूज रहती है क्योंकि यह हमेशा उससे अधिक सूचना प्राद कर रहा है जितनी यह कर सकता है बहुत सारी सूचना है इतनी ज़ादा सूचना अगर आप देखें अगर आप इस कमरे की चीजों को थोड़ा ध्यान से देखेंगे तो आपको ऐसी चीजें दिखेंगी जिनके बारे में आपने कभी नहीं सोचा होगा अगर आप बस किसी एक चीज को देखें तो ऐसा होने लगेगा बात बस इतनी है कि लोग बस ऐसे देखते हैं और उन्हें कुछ नजर नहीं आता अगर आप किसी चीज पर अच्छे से ध्यान दें तो आप देखेंगे कि एक सरल सी चीटी जीवन भर आपका ध्यान अपनी और खीच सकती है उसमें इतना कुछ है तो आसपास के हर चीज पर अगर आप भरपूर ध्यान दें तो आपको इतनी जानकारी मिलेगी कि कि किसी का भी मन उसे समझ नहीं सकता जो मन ध्यान नहीं देता उसे ही लगता है कि उसे सब पता है ध्यान देने वाला मन ब्रह्मान की हर चोटी सी चोटी चीज के बारे में भ्रहमित होता है और ऐसा ही होना चाहिए आपको भ्रहम से दुखी नहीं होना चाहिए आपको समझना चाहिए कि अगर आप हमेशा भ्रहम में हैं तो आपकी बुद्धी काम कर रही है, हाँ, तो जब आप अपनी आत्मा और मन को अलग-अलग कर लेते हैं, वैसे आपके अनुभव में तो आत्मा का स्तित्वी नहीं है, आप देखेंगे कि मन को हर दम, हर दिशा से बहुत सी चीज़े मिल रही हैं, हर समय, जाकते हुए और सोते हुए भी, हमारी पांच इंद्रियां हमेशा अनुभव करती रहती हैं, जादा तर लोग इस बारे में जागरूक नहीं होते, तो उनका जीवन ठैरा हुआ और बोरिंग बन जाता है, ब्रहम होने का मतलब है कि संभावना बाकी है, अन्तिम नतीजे का मतलब है मृत्यो, इसलिए अन्तिम नतीजे पर पहुचने की और ब्रहम को दूर करने की कोशिश मत कीजिए, ब्रहम अच्छा है, इस समय ऐसी चीजों की कलपना मत कीजिए जो सत्य नहीं है ब्रहम इसलिए होता है, क्योंकि आज ता कोई भी इंसान ब्रहम्हांड या जीवन की प्रकृति को अपने मन में समझ नहीं पाया है आप जीवन बन सकते हैं और जीवन को जान सकते हैं लेकिन जीवन को कभी समझ नहीं सकते, कभी भी नहीं, आप जीवन को कभी समझ नहीं सकते लेकिन अगर आप पूरी तरह से जीवन के एक अंश बन जाएं, तो आप जीवन को उसके असली रूप में जान जाएंगे तो जीवन को जानने का एक ही तरीका है खुच जीवन बन जाना क्या आप जीवन है आप आत्मा है या जीवन है आप जीवन है या नहीं आप हैं तो वही बन जाए फिलाल आप जीवन नहीं है आप विचारों, भावनाओं, धारणाओं, राय और पूर्वा ग्रहों का एक बंडल है ये चीजें आपके अपने जीवन में ज़्यादा शक्तिशाली हैं, है न? हाँ या न? आपकी जीवनतता से ज़्यादा जगा आपके विचार और भावनाओं ने घेरी हुई है क्या आप समझ रहें? आपके सोचने की वज़य से आपका अस्तित्व नहीं है आप जिन्दा हैं, इसलिए आप चाहें तो सोच भी सकते हैं लेकिन फिलहाल विचार प्रक्रिया ने इतना विवश कर दिया है कि लोगों को लगता है कि वो जीवन से भी उपर है ऐसा नहीं है जीवन से पहले आपके विचारों का अस्तित्व नहीं हो सकता आप जीवित हैं, इसलिए आप सोच सकते हैं विचार अगर किसी के विचार किसी एक चीज़ पर टिके हुए हैं और उसे किसी और चीज़ की परवा नहीं रहती तो ऐसे इंसान की विचार प्रक्रिया अस्तिवेस्त नहीं होती वो अपने विचार की वज़े से मुक्त होता है अस्तिवेस्त विचार प्रक्रिया आपकी रक्षा नहीं कर सकती पर अगर आपका विचार सिर्फ एक ही चीज से जुड़ा हुआ है तो ऐसा केंदरित विचार आपको बहुत सारी सुरक्षा, लक्ष और काबिलियत दे सकता है वो एक अलग बात है लेकिन फिलाल आप उस स्थिती में नहीं है तो एक सरल साधन का उपयोग करना अच्छा होगा इस बात की चिंता ना करें कि कोई आप पर प्रभाव डाल सकता है आपको ये समझने की जरूरत है अगर आप खुद की रक्षा करते हैं तो खुशाली से भी दूर होंगे समझें आप तो बचाव ऐसा होना चाहिए कि जिन चीजों की आपको जरूरत नहीं है सिर्फ वो चीज़ें आपसे दूर रहें आपको फिल्टर की जरूरत है दीवार की नहीं अगर हम आपके चारू तरफ एक दीवार बना दें तो ये आपको जीवन से ही बचा लेगी बहुत सारे लोग यही कर रहे हैं वे अपने आपको मौत और खत्रे से बचाना चाहते हैं लेकिन वे खुद को जीवन से ही बचा लेते हैं वे इतने सुरक्षित होते हैं कि जीवन भी उन्हें नहीं चूता वे इतने सुरक्षित हैं ऐसे न बने जीवन को आपको चूना चाहिए यहां तक कि अगर जीवन आपका दम घोंटने लगे तब भी वो जीवन से अच्छूते रहने से बहतर होगा धन्यवाद